नमस्कार, VKB News की इस खास पेशकश में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। आइए जानते हैं देश, प्रदेश और दुनिया की कुछ खास खबरें। निर्दलीय विधायक रवि राणा और उनकी पत्नी सांसद नवनीत राणा मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के घर मातोश्री के बाहर हनुमान चालीसा पाठ करने पर अड़े रहे। तो सीमा उल्लंघन करने वाले एक वकील को फटकार लगाते हुए बॉम्बे हाईकोर्ट ने कहा है कि वकील का यह दायित्व होता है कि वह अदालत की गरिमा व मर्यादा को कायम रखे। वहीं ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत का कहना है कि अदानी और जेएसडब्ल्यू ने जो तय बिजली सप्लाई थी वो हमें नहीं दी, हमने उन्हें नोटिस भेजा है। इस बीच प्रदेश भाजपा के मुख्य प्रवक्ता केशव उपाध्याय ने कहा कि जेल में बंद मंत्री मलिक को राज्य मंत्रिमंडल में बनाए रखना महाराष्ट्र का अपमान है। तो उधर हाईकोर्ट ने साफ किया है कि निजी अस्पतालों से कोविड रोधी टीके लेने के एवज में कोई मुआवजा नहीं दिया जाएगा। प्रदेश की इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
निर्दलीय विधायक रवि राणा और उनकी पत्नी सांसद नवनीत राणा को मुंबई पुलिस ने धारा एक सौ उनचास के तहत नोटिस दिया है। बावजूद इसके दंपत्ति आज मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के घर मातोश्री के बाहर हनुमान चालीसा पाठ करने पर अड़े हैं। नवनीत राणा ने कहा कि मैं पाठ करके रहूंगी, सरकार होगी तुम्हारी, लेकिन लोगों ने ताकत हमें दी है। इसी दौरान मुंबई में नवनीत राणा के घर के बाहर बड़ी संख्या में शिवसैनिक पहुंचे। बैरिकेड्स उखाड़ फेंका। शिवसैनिकों का उद्देश्य नवनीत को मातोश्री जाने से रोकना रहा। इधर मातोश्री के सामने भी बड़ी संख्या में शिवसैनिक जमा हो गए। शिवसैनिकों ने चुनौती दी है कि राणा दंपत्ति मातोश्री पहुंचकर दिखाए। मातोश्री के सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है। किसी भी तरह के टकराव को रोकने के लिए मालाबार हिल्स में मुख्यमंत्री के आधिकारिक आवास वर्षा के बाहर भी भारी पुलिस बल तैनात है। शिवसेना सांसद संजय राउत ने कहा कि हनुमान चालीसा का पाठ करना और रामनवमी मनाना आस्था का विषय है, न कि दिखावे का। राणा जैसे लोग भाजपा के लिए नौटंकी और स्टंट करने वाले पात्र है। लोग इस तरह के स्टंट को गंभीरता से नहीं लेते। उन्होंने राणा दंपत्ति को बंटी और बबली करार दिया। महाराष्ट्र के गृहमंत्री दिलीप वलसे पाटिल ने कहा कि राणा दंपत्ति माहौल खराब करना चाहते हैं। मातोश्री के बाहर हनुमान चालीसा का पाठ करने की क्या जरूरत है, वे इसे अपने घर में कर सकते हैं। सीमा उल्लंघन करने वाले एक वकील को फटकार लगाते हुए बॉम्बे हाईकोर्ट ने कहा है कि वकील कोर्ट का अधिकारी होता है। यह उसका दायित्व है कि वह अदालत की गरिमा व मर्यादा को कायम रखे। वकील के पास कोर्ट को धमकाने का लाइसेंस नहीं होता है। अदालत में अहंकार अथवा उद्दंडता के लिए कोई जगह नहीं है। न्यायमूर्ति अनुजा प्रभुदेसाई ने कहा कि घिनौनी आकांक्षाओं के प्रभाव के चलते आम लोगों का न्यायपालिका के प्रति विश्वास प्रभावित होता है। दरअसल अधिवक्ता अंजलि पाटिल ने अपने मुवक्किल दीपक कालीचरण कनौजिया के जमानत आवेदन पर तत्काल सुनवाई के लिए निवेदन दिया था। कनौजिया पॉक्सो कानून से जुड़े मामले में आरोपी है। अधिवक्ता पाटिल के सुनवाई के आग्रह पर न्यायमूर्ति प्रभुदेसाई ने उनसे पूछा था कि इस जमानत आवेदन पर तत्काल सुनवाई क्यों की जाए।
जवाब में अधिवक्ता पाटिल ने कहा कि उनकी कोर्ट में कुछ मामलों व कुछ वकीलों को ही प्राथमिकता दी जाती है। इसी के साथ पाटिल ने इशारा किया कि कोर्ट निष्पक्ष नहीं है, वह पक्षपाती है। पाटिल ने कहा कि वे इस मामले की शिकायत मुख्य न्यायाधीश से भी करेंगे। इन दलीलों को सुनने के बाद न्यायमूर्ति ने कहा कि वकील के पास अपने मुवक्किल के हित को सुरक्षित करने का अधिकार है, क्योंकि वह वकील अपने मुवक्किल के प्रति जवाबदेह होता है। लेकिन वकील को यह भी ध्यान रखना चाहिए कि वह कोर्ट का अधिकारी भी है। न्यायाधीश व कोर्ट पर आधारहीन आरोप लगाकर न्याय प्रभावित करने का लाइसेंस वकील के पास नहीं है। भारी गर्मी के बीच लोड शेडिंग की उत्पन्न स्थिति को देखते हुए सरकार गंभीर है। महावितरण लगातार कोशिश में है कि लोगों को लोड शेडिंग जैसी परिस्थिति का सामना नहीं करना पड़े। ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत का कहना है कि अडानी और जेएसडब्ल्यू ने जो तय बिजली सप्लाई थी वो हमें नहीं दी। हमने उन्हें नोटिस भेजा है। जेएसडब्ल्यू से 300 मेगावाट बिजली हमें मिलना है, लेकिन वो हमें नहीं मिल रही है। उन्होंने माना कि राज्य में लोड शेडिंग कुछ हिस्सों में शुरू है, क्योंकि राज्य 1400 से 1500 मेगावाट बिजली की कमी से जूझ रहा है। लोड शेडिंग उन इलाकों में ज़्यादा की जा रही है जहां से बिजली के बिलों का बकाया राशि ज़्यादा है। लोड शेडिंग कब तक चलेगी, इस बारे में कुछ भी कहा नहीं जा सकता। ऊर्जा मंत्री राउत ने आम लोगों से सावधानी से बिजली का उपयोग करते हुए सहयोग की अपील की है। राउत ने बताया कि कल हमारे पास कोयला भी आया है। हर रोज एक लाख अड़तीस हज़ार मीट्रिक टन कोयले की ज़रूरत महाराष्ट्र को है। कल एक लाख सैंतीस हज़ार मीट्रिक टन मिला है। टाटा से हमने 180 मेगावाट बिजली की मांग की है। राहत की बात यह है कि महाजेनको और अदानी पावर कंपनी ने महावितरण को ज़्यादा बिजली उपलब्ध कराने का भरोसा दिया है। इससे महाजेनको की तरफ से महावितरण को अब 6,800 मेगावाट के बजाय 7,500 मेगावाट बिजली उपलब्ध कराई जाएगी। इस बीच महावितरण ने कहा कि बिजली ग्राहकों को अतिरिक्त सिक्योरिटी डिपॉजिट छह मासिक किस्तों में भरने की सुविधा दी गई है। इससे उपभोक्ताओं को अनावश्यक परेशानी से राहत मिलेगी। राकांपा के कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक को लेकर घमासान जारी है। सरकार ने अभी उनसे इस्तीफा नहीं लिया है, इससे विरोधी दल खफा है। प्रदेश भाजपा के मुख्य प्रवक्ता केशव उपाध्याय ने कहा कि जेल में बंद मंत्री मलिक को राज्य मंत्रिमंडल में बनाए रखना महाराष्ट्र का अपमान है। अब तो सुप्रीम कोर्ट ने भी मलिक के जमानत आवेदन को खारिज कर दिया है। प्रवर्तन निदेशालय ने भी मलिक के खिलाफ मुंबई की विशेष अदालत में पाँच हजार पन्नों का आरोप पत्र दाखिल किया है। इसके बावजूद मुख्यमंत्री मलिक को मंत्री पद से बनाए रखे है। उपाध्याय ने कहा कि मलिक बीते कई दिनों से बिना विभाग के मंत्री है। संभवतः यह देश में एक रिकॉर्ड होगा कि जेल में बंद होने पर बिना किसी विभाग की जिम्मेदारी के मलिक मंत्री पद पर बने हुए हैं। मलिक को ईडी ने 23 फरवरी को मनी लॉन्ड्रिंग और अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के करीबियों से संपत्ति खरीदने के आरोप में गिरफ्तार किया था। उन पर आरोप है कि उन्होंने मुंबई के कुर्ला के मुनीरा प्लम्बर की 300 करोड़ रुपए की जमीन पर 30 लाख रुपए में खरीदी थी और उसमें 20 लाख रुपए का ही भुगतान किया था।
इस जमीन के मालिक को इसका एक भी रुपया नहीं दिया गया। उनसे ये जमीन पावर ऑफ अटर्नी के जरिए अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम से संबंधित और मुंबई बम ब्लास्ट के आरोपी के नाम करवा दिया गया था। इसके बाद नवाब मलिक के बेटे फराज मलिक के नाम से ये जमीन ले ली गई थी और दाऊद की बहन हसीना पारकर के खाते में 50 लाख रुपए ट्रांसफर किए गए थे। बॉम्बे हाईकोर्ट ने कोविड रोधी टीकों से वापस लेने के मुद्दे को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए याचिकाकर्ता को पुणे के सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को पक्षकार बनाने का निर्देश दिया है, जबकि राज्य सरकार के सार्वजनिक स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी आदेश में साफ किया है कि निजी अस्पतालों के पास उपलब्ध कोविड रोधी टीकों की सरकारी अस्पतालों से अदला बदली नहीं की जा सकेगी। इसके साथ ही निजी अस्पतालों से कोविड रोधी टीके लेने के एवज में कोई मुआवजा नहीं दिया जाएगा। एक्सपायर हो चुके टीकों का इस्तेमाल न किया जाए। जिन निजी अस्पतालों के पास टीके उपलब्ध है उनका इस्तेमाल सरकारी अस्पताल में किया जाए और टीका लेने वाले शख्स से कोई पैसा न लिया जाए। कोर्ट ने पिछली सुनवाई के दौरान राज्य सरकार को टीके वापस लेने के निवेदन पर राज्य सरकार को निर्णय लेने को कहा था। इसके मद्देनजर सार्वजनिक स्वास्थ्य विभाग ने उपरोक्त आदेश जारी किया है। दरअसल एक निजी मैटरनिटी होम ने कोविशील्ड के 6000 वाइल टीके खरीदे थे। इसमें से इस्तेमाल न हो सके 3490 टीके शेष बच गए हैं, जिनकी कीमत इक्कीस लाख अट्ठानबे हज़ार रुपये है। 3490 में से उनचास टीके 21 अप्रैल को एक्सपायर हो रहे हैं, जबकि 300 टीके 2 मई 2022 तक एक्सपायर हो जाएंगे। मैटरनिटी होम इस्तेमाल न हो सके इन कोविड रोधी टीकों को वापस करना चाहता है। न्यायमूर्ति रेवती ढोरे व न्यायमूर्ति माधव जामदार की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई की। अगली सुनवाई गुरुवार को होगी।
केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने नए सिलेबस में कक्षा दसवीं की समाज विज्ञान की पुस्तक से पाकिस्तानी शायर फैज अहमद फैज की शायरी और ग्यारहवीं की इतिहास पुस्तक से इस्लाम की स्थापना, उसके उदय और विस्तार की कहानी को हटा दिया है। तो चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर जल्द ही कांग्रेस का हिस्सा बन सकते हैं। पार्टी ने उनके लिए जिम्मेदारी भी तय कर दी है। वहीं तबादला रुकवाने के लिए यूपी लखीमपुर खीरी जिले के बेहजाम में एक स्कूल की करीब दो दर्जन छात्राओं को उनके दो शिक्षकों ने छत पर बंधक बना लिया। उधर देश में कोरोना एक बार फिर से तेजी से पैर पसारने लगा है। कई राज्यों में फिर मास्क अनिवार्य कर दिया गया है। इस बीच बिहार के जगदीशपुर में गृहमंत्री अमित शाह की उपस्थिति में एक साथ पचहत्तर हजार राष्ट्रीय ध्वज फहराकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया जाएगा। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने नए शैक्षिक सत्र के लिए पाठ्यक्रम की घोषणा कर दी है। अपने नए सिलेबस में सीबीएसई ने कक्षा 10 की समाज विज्ञान की पुस्तक से पाकिस्तानी शायर फैज़ अहमद फैज़ की शायरी और ग्यारहवीं की इतिहास पुस्तक से इस्लाम की स्थापना, उसके उदय और विस्तार की कहानी को हटा दिया गया है। इसी तरह बारहवीं की किताब से मुगल साम्राज्य के शासन प्रशासन पर एक अध्याय में बदलाव किया गया है।
सिलेबस में इन बदलावों पर शिक्षक समुदाय की राय बटी हुई है। कोई विद्यार्थियों के फायदे में बता रहा है तो किसी का मानना है कि इससे स्टूडेंट्स बहुत सी महत्वपूर्ण बातें जानने से महरूम हो जाएंगे। एक शिक्षक ने कहा कि इस्लामी भूमि जैसे अध्याय को हटा देने से एक दिलचस्प हिस्से को छोड़ दिया गया है। इसमें एक धर्म के रूप में इस्लाम की स्थापना, सूफीवाद, पैगंबर आदि के बारे में जानकारी दी गई थी। इसकी जगह पर खानाबदोश साम्राज्य का अध्याय जोड़ा गया है, जिसमें गेंगिस खान को एक शख्सियत और शासक के रूप में दिखाया गया है। यह अध्याय विद्यार्थियों के लिए बोझ बन सकता है। वहीं एक अन्य शिक्षक ने कहा कि संभवतः बोर्ड बच्चों पर से बोझ कम करना चाहता है, इस कारण कुछ अध्याय हटाए गए हैं। जो चैप्टर इस सत्र में जोड़े गए हैं वो विद्यार्थियों के लिहाज से आसान होंगे। हालांकि आरोप यह भी है कि स्कूल हो या कॉलेज, पाठ्यक्रमों में बिना किसी कारण के बदलाव किए जा रहे हैं। सिलेबस से क्या हटाए जा रहे हैं और क्या जोड़े जा रहे हैं, इसकी ठीक से पड़ताल होनी चाहिए। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर के कांग्रेस में शामिल होने की अटकलों पर जल्द ही विराम लग सकता है। खबर है कि वह जल्द ही कांग्रेस का हिस्सा बन सकते हैं। इतना ही नहीं, कहा जा रहा है कि उनके लिए पार्टी ने जिम्मेदारी भी तय कर दी है। बीते कुछ हफ्तों में किशोर ने कांग्रेस के बड़े नेताओं के साथ बैक टू बैक बैठकें की है। इस दौरान 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर भी चर्चा हुई है। इधर किशोर के प्रस्ताव पर चर्चा के लिए सोनिया गांधी की ओर से गठित विशेष टीम चाहती है कि किशोर पूरी तरह कांग्रेस के लिए समर्पित रहे और अन्य पार्टियों से नाता तोड़ ले। इससे पहले किशोर पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस के साथ काम कर चुके हैं। पार्टी के कई नेताओं का मानना है कि किशोर राष्ट्रीय स्तर पर भूमिका चाहते हैं और किसी भी एक पार्टी में बंधे नहीं रहना चाहते। पार्टी के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह चुनावी रणनीतिकार को पार्टी में शामिल किए जाने और उन्हें बदलाव करने के मौके देने के समर्थक है। उन्होंने कहा कि वह कुछ मजबूत सुझावों के साथ आगे आए हैं और उन्होंने जो प्रेजेंटेशन दिया है वह अच्छे है। बता दें कि प्रशांत किशोर ने पार्टी के सामने पहला प्रेजेंटेशन बीते साल दिया था। वहीं मौजूदा प्लान के बारे में ज़्यादा जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन यह जानकारी जरूर सामने आई है कि राहुल सोनिया ने मिलकर उनकी भूमिका तय कर दी है। आमतौर पर अधिकारियों तक अपनी बात पहुंचाने के लिए लालच के हथकंडे अपनाए जाते रहे हैं। कई मामलों में रिश्वतखोरी भी सामने आती रही है, लेकिन अब बंधक बनाने जैसी घटनाओं को अंजाम दिया जाने लगा है। यूपी लखीमपुर खीरी जिले के बहजाम में कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की करीब दो दर्जन छात्राओं को उनकी दो शिक्षकों ने गुरुवार की रात कथित तौर पर छत पर बंद कर दिया। अधिकारियों ने कल शुक्रवार को यह जानकारी दी। लखीमपुर खीरी के बेसिक शिक्षा अधिकारी लक्ष्मीकांत पांडे ने बताया कि शिक्षकों ने अनुशासनात्मक आधार पर दूसरे केजीबीवी में हुए उनके तबादले को रद्द कराने के लिए इस तरह के हथकंडे अपनाए। यह अधिकारियों पर दबाव बनाने की रणनीति थी। घटना की जानकारी मिलने पर विभाग के आला अधिकारी स्कूल पहुंचे और वहां कई घंटे तक मौजूद रहे। स्थानीय पुलिस थाना से महिला पुलिस को बुलाया गया और लड़कियों को अपने छात्रावास के कमरे में वापस लाया गया। दो शिक्षकों मनोरमा मिश्रा और गोल्डी कटियार के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धाराओं के तहत एक प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। इस मामले की चार सदस्यीय समिति द्वारा विभागीय जांच की जाएगी। समिति को तीन दिन में रिपोर्ट देने को कहा गया है। जांच में दोषी पाए जाने पर शिक्षकों के खिलाफ सेवा अनुबंध को समाप्त करने सहित कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
देश में कोरोना एक बार फिर से तेजी से पैर पसारने लगा है। बढ़ते संक्रमण ने आम लोगों के साथ साथ सरकार की भी चिंता बढ़ा दी है। वहीं कई राज्यों में एक बार फिर से मास्क को अनिवार्य कर दिया गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी शनिवार के आंकड़े के अनुसार बीते 24 घंटों में कोरोना के 2527 मामले सामने आए हैं। इस दौरान 33 लोगों की मौत भी हुई। इसके पहले शुक्रवार को स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों में बीते 24 घंटे में दो हज़ार चार सौ इक्यावन नए संक्रमित मिले थे और चौवन लोगों की मौत हो गई थी। आज के आंकड़े को देखा जाए तो इसमें छिहत्तर संक्रमितों की वृद्धि हुई है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में बीते 24 घंटों में कोरोना के 1042 नए मामले सामने आए हैं। वहीं इस जानलेवा वायरस की चपेट में आने के कारण दो लोगों की जान चली गई। दिल्ली में वर्तमान में संक्रमण दर चार दशमलव चौंसठ फीसदी हो गई है। महाराष्ट्र में बीते 24 घंटों में कोरोना के 121 नए मामले सामने आए हैं और एक भी मौत नहीं हुई है। वहीं मुंबई की बात करें तो यहाँ बीते 24 घंटों में कोरोना के अड़सठ नए मामले मिले हैं। बता दें कि शनिवार के आंकड़ों के अनुसार महाराष्ट्र में बीते 24 घंटों में एक सौ उनासी मामले सामने आए थे। आंकड़ों को देखते हुए संबंधित सरकारों को केंद्र ने आगाह किया है। सबसे चिंता उन अभिभावकों को है जिनके बच्चों की बोर्ड परीक्षाएं हैं, क्योंकि बच्चों में ही संक्रमण दर ज़्यादा है। साल अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान बाबू वीर कुंवर सिंह के अंग्रेजों पर जीत हासिल करने की स्मृति में मनाया जाने वाला विजयोत्सव समारोह इस साल आज़ादी के अमृत महोत्सव को समर्पित है। वीर कुंवर सिंह के इलाके बिहार के भोजपुर जिले के जगदीशपुर में आज शनिवार को आयोजित समारोह में शामिल होने के लिए केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह पहुंचे हैं। समारोह में करीब दो घंटे तक रहने के बाद वे सासाराम के लिए प्रस्थान कर जाएंगे। समारोह का केंद्र जगदीशपुर स्थित कुंवर सिंह का ऐतिहासिक किला रहेगा, लेकिन वहां जगह छोटी पड़ रही थी, इसलिए मुख्य कार्यक्रम जगदीशपुर से दो किलोमीटर दूर आरा मोहनिया मार्ग के किनारे दुलौर गांव में होगा। जगदीशपुर में केवल माल्यार्पण होगा। खास बात यह भी है कि गृहमंत्री अमित शाह की उपस्थिति में वहां एक साथ पचहत्तर हजार राष्ट्रीय ध्वज फहराकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया जाएगा। इसके पहले एक साथ सत्तावन हजार पाँच सौ राष्ट्रीय ध्वज फहराने का वर्ल्ड रिकॉर्ड पाकिस्तान के नाम दर्ज है। सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान बिहार के तत्कालीन जमींदार बाबू वीर कुंवर सिंह ने अंग्रेजों के दांत खट्टे कर दिए थे। उन्होंने कुछ दिनों तक अपनी रियासत को अंग्रेजों से स्वतंत्र कराने में सफलता भी हासिल की थी। अंग्रेजों से जंग के दौरान घायल हो जाने के कारण कुछ समय बाद वे वीरगति को प्राप्त हो गए। अंग्रेजों पर उनकी विजय की स्मृति में हर साल जगदीशपुर के उनके किले पर विजयोत्सव मनाया जाता है। कार्यक्रम में बड़ी संख्या में आम व खास लोग आएंगे। इसे देखते हुए वहां लगभग दस हजार वाहनों की पार्किंग की व्यवस्था की गई है।
सिंगापुर में 28 वर्षीय भारतीय नागरिक को ताकझांक करने के दो मामलों में 11 हफ्तों की जेल की सजा सुनाई गई है। तो यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की ने चेताया कि उनके देश पर रूस के हमले तो बस शुरुआत है। मास्को ने दुनिया के अन्य देशों पर कब्जा हासिल करने की योजना बना रखी है। वहीं विश्लेषकों का कहना है कि यूक्रेन युद्ध में तटस्थ रहकर भारत ने पश्चिमी देशों को अंतर्राष्ट्रीय डिप्लोमेसी का मास्टर क्लास पढ़ाया है। इस बीच फ्रांस में राष्ट्रपति चुनाव के लिए दूसरे दौर का मतदान कल रविवार 24 अप्रैल को होगा। मैक्रो की नजर लगातार दूसरी बार जीत हासिल करने पर है। तो उधर यूजीसी और एआईसीटीई ने कहा है कि पाकिस्तान से पढ़कर आने वाले छात्र भारत में नौकरी व उच्च शिक्षा प्राप्त करने के पात्र नहीं होंगे। दुनिया भर की इन पांच बड़ी और खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
सिंगापुर में 28 वर्षीय भारतीय नागरिक को ताकझाक करने के दो आरोप स्वीकार करने के बाद 11 हफ्तों की जेल की सजा सुनाई गई। पुमलई प्रशांत को आपराधिक रूप से प्रवेश करने समेत चार अन्य आरोपों पर विचार करते हुए सजा हुई। कंपनी ने उसे फेयरमॉन्ट सिंगापुर होटल में एल्यूमिनियम के पैनल की सफाई करने का काम दिया था। इसी दौरान उसने 16 वर्षीय अमेरिकी छात्रा का वीडियो बना लिया, जो वहां महिलाओं के शौचालय का इस्तेमाल कर रही थी। उसके मोबाइल फोन में तकरीबन 2000 अन्य आपत्तिजनक वीडियो भी मिले। अपराध के वक्त पुमलई के पास काम का परमिट था। पिछले साल 11 मार्च को उसने एक अंतर्राष्ट्रीय स्कूल की 16 वर्षीय छात्रा को निशाना बनाया था। जब वह आठवीं मंजिल के शौचालय में जा रही थी तो उसने पुमलई को गलियारे में देखा। इसके बाद वह शौचालय में गई तो किसी के घुसने की आहट सुनी। वह डरकर शौचालय से बाहर भाग गई और घटना की जानकारी अपनी स्कूल शिक्षिका को दी, जिसमें बाद में होटल के सुरक्षाकर्मी से शिकायत की गई। इसके बाद पुमलई को हिरासत में ले लिया गया तो उसने वॉश बेसिन से पानी पीने के लिए शौचालय में घुसने की बात कही। हालांकि बाद में उसने अनधिकृत रूप से प्रवेश करने और लड़की के दो वीडियो बनाने का दोष स्वीकार कर लिया। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने चेताया कि उनके देश पर रूस के हमले तो बस शुरुआत है। मास्को ने दुनिया के अन्य देशों पर कब्जा हासिल करने की योजना बना रखी है। बता दें कि इससे पहले रूसी जनरल ने कहा कि वे दक्षिणी यूक्रेन पर पूरा कब्जा चाहते हैं। जेलेंस्की ने एक वीडियो संदेश में कहा कि हमारी तरह सोच वाले देश एकजुट हो, साथ दे। अगर एकजुटता में देर हुई तो फिर कुछ नहीं बचेगा। रूस आगे बढ़ रहा है। फिलहाल यूक्रेन के पूरे दक्षिणी भाग पर रूसी सेना कब्जा करना चाहती है। इससे उसे मालदोवा के कब्जे वाले इलाके में जाने का रास्ता मिल जाएगा। रूसी सेना के सेंट्रल एरिया के डिप्टी कमांडर रुस्तम मिनेकायेव ने यह बयान रूस के उस दावे के उलट दिया है जिसमें कहा गया था कि वह यूक्रेन पर कब्जा करना नहीं चाहता, बल्कि उसकी सैन्य ताकत को खत्म करना चाहता है। एक वरिष्ठ रूसी सैन्य अधिकारी के अनुसार दक्षिण यूक्रेन की तगड़ी घेराबंदी कर ली गई है। उसे ज़्यादा खून खराबे के बगैर जीतने की रणनीति बनाई गई है। यूक्रेन में मारियोपोल शहर पर विजय हासिल करने के बाद रूसी सैनिक अब पूर्वी यूक्रेन के बाकी बचे इलाकों पर कब्जे की रणनीति बनाने की तैयारी में है। इनके निशाने पर अब डोनेस्क का इलाका और यूक्रेन का दूसरा सबसे बड़ा शहर खार्किव है। मारियोपोल शहर में अभी भी एक लाख से ज़्यादा नागरिक भीषण अभाव के बीच घरों में कैद है। यूक्रेन सरकार उन्हें शहर से निकालने की कोशिश में जुटी हुई है। भारत की आलोचना करने वाले अब खामोश है। यह अकेला दक्षिण एशियाई मुल्क है जिसने यूक्रेन पर हमला करने के लिए रूस की निंदा नहीं की। भारत ने अंतर्राष्ट्रीय दबाव में आकर रूसी तेल का आयात भी बंद नहीं किया, जबकि अमेरिका के नेतृत्व में दुनिया भर के कई देश रूस पर वित्तीय प्रतिबंध लगाते रहे। व्हाइट हाउस की नाराजगी भी सामने आई। राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कह दिया कि यूक्रेन संकट पर भारत की स्थिति कुछ हद तक डावाडोल है, लेकिन अचानक पश्चिम के सुर बदल गए। British PM Boris Johnson Delhi आकर कह गए कि पीएम मोदी ने यूक्रेन युद्ध के दौरान कई बार हस्तक्षेप किया और पुतिन के साथ बातचीत की। अमेरिका के उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार दलीप सिंह ने भी साफ किया कि भारत का रूस से ऊर्जा खरीदना अमेरिकी प्रतिबंधों का उल्लंघन नहीं है। यह भारत का निजी फैसला है कि उसे रूस से तेल खरीदना है या नहीं। बाइडेन ने भी इसी महीने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बातचीत की तो दोनों देशों के लोगों के बीच गहरे संबंध और साझा मूल्यों की बात की गई। विश्लेषकों का कहना है कि भारत ने पश्चिमी देशों को अंतर्राष्ट्रीय डिप्लोमेसी का मास्टर क्लास पढ़ाया है। दरअसल चीन के बढ़ते उभार को काउंटर करने के लिए अमेरिका की कोशिशों में भारत का बड़ा रोल है। फ्रांस में राष्ट्रपति चुनाव के लिए दूसरे दौर का मतदान कल रविवार 24 अप्रैल को होगा। इस चुनाव में मुकाबला मौजूदा राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो और दक्षिणपंथी मरीन ले पेन के बीच है। मैक्रो की नज़र लगातार दूसरी बार जीत हासिल करने पर है। उन्होंने कहा कि मरीन का दक्षिणपंथ निराशा से भरा हुआ है और यह समाज को तोड़ने और नफरत का जोखिम पैदा करता है। पहले दौर के चुनाव में किसी भी उम्मीदवार को 50 फीसदी से अधिक वोट नहीं मिले थे। Republic on the move party के मैक्रो को सत्ताईस दशमलव आठ फीसदी और नेशनल रैली की मरीन ले पेन को तेईस दशमलव एक फीसदी वोट मिले थे। दूसरे दौर के ओपिनियन पोल मौजूदा राष्ट्रपति मैक्रो को बढ़त दे रहे हैं, लेकिन ले पेन की दक्षिणपंथी पार्टी सत्ता के इतने करीब कभी नहीं आई, इसलिए अटकलों का बाजार बेहद गर्म है। फ्रांस के चुनाव का सबसे प्रमुख मुद्दा कॉस्ट ऑफ लिविंग है, जिसमें बिजली के बिल, राशन के दाम और ईंधन की कीमतें शामिल है। ले पेन ने एक ऐसी सरकार का वादा किया है जो कॉस्ट ऑफ लिविंग की महंगाई को कम करेगी। वहीं मैक्रो ने पिछले दिनों एक टीवी बहस में अपने प्रतिद्वंदी ले पेन पर रूस के साथ उनके संबंधों और मुस्लिम महिलाओं को सार्वजनिक स्थान पर हिजाब पहनने के अधिकार से वंचित करने को लेकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि ले पेन परमाणु हथियारों से लैस और जातीय रूप से विविधता रखने वाली यूरोपीय शक्ति का नेतृत्व करने और रूस का मुकाबला करने की क्षमता नहीं रखती। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी और भारत में तकनीकी शिक्षा को बढ़ावा देने वाले एआईसीटीई ने पाकिस्तान के शिक्षण संस्थानों को लेकर चेतावनी जारी की है। भारतीय छात्रों के लिए जारी किए गए इस संयुक्त परामर्श में कहा गया है कि भारतीय छात्र पाकिस्तान के किसी भी कॉलेज या शैक्षणिक संस्थान में प्रवेश न ले। यूजीसी के मुताबिक पाकिस्तान से पढ़कर आने वाले छात्र भारत में नौकरी व उच्च शिक्षा प्राप्त करने के पात्र नहीं होंगे। यूजीसी और एआईसीटीई ने कहा है कि भारतीय छात्र उच्च शिक्षा के लिए पाकिस्तान न जाए। पाकिस्तान जाकर तकनीकी शिक्षा, उच्च शिक्षा या अन्य किसी भी प्रकार का कोर्स करने वाला भारतीय छात्र भारत में नौकरी अथवा आगे की पढ़ाई के लिए उच्च शिक्षण संस्थानों में दाखिला नहीं ले सकेगा।
यहाँ यूजीसी ने यह स्पष्ट किया है कि ऐसे व्यक्ति जो पाकिस्तान से आए हैं उन पर यह नियम लागू नहीं होगा। पाकिस्तान से आए प्रवासी और उनके बच्चे जिन्हें भारत द्वारा नागरिकता प्रदान की गई है, वह गृह मंत्रालय की मंजूरी के बाद भारत में रोजगार पाने के पात्र होंगे। गौरतलब है कि इससे पहले यूजीसी और एआईसीटीई भारतीय छात्रों के लिए चीन के शिक्षण संस्थानों के संदर्भ में भी इसी प्रकार की एडवाइजरी जारी की थी। गौरतलब है कि हर वर्ष जम्मू कश्मीर के कई छात्र पाकिस्तान के इंजीनियरिंग कॉलेजों में एडमिशन ले रहे हैं। अभी तक सैकड़ों कश्मीरी छात्र पाकिस्तान के तकनीकी कॉलेजों में एडमिशन ले चुके हैं।
VKB News की इस खास पेशकश में फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए VKB News. नमस्कार।